Hi friends, welcome back to the channel. दोस्तों, मैं debi prasad आप सारे लोगों को इस नए एपिसोड पर स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूं मेरे सारे दोस्त बहुत अच्छे तरीके से अपने लाइफ में खुश हैं, आगे बढ़ रहे हैं। दोस्तों, हर वक्त कोशिश करें लाइफ को एक ग्रैटिट्यूड में, ग्रैटिट्यूड फॉलोअप में दें। सेल्फ ऑफ ग्रैटिट्यूड रहना बहुत ज़रूरी है और हर वक्त किसी को ब्लेम ना करें। हर वक्त अपने लिए एक लर्निंग प्रोसेस का इनिशिएटिव ओपन रखें सो that आप सीख सकें। जब लर्निंग की बात आती है तो हम भी आज कुछ सीख रहे हैं इस गाने के साथ। गाने का नाम है Mann Mast Magan, ठीक है। इस गाने को लिरिकली हमने ऑलरेडी परफॉर्म किया था, आज हम इसे सीखेंगे। तो मैं आप लोगों का साथ चाहूँगा, चलिए इसे सीखते हैं, ठीक है। दोस्तों, सीखने के दौरान आपको कुछ चीज़ों पर ख्याल करना है। स्पेशली इस गाने को एक लिरिकली कवर जब हमने दिया था तो गाने को आपने सुना होगा, तो इस गाने में बहुत सारे उतार चढ़ाव हैं या इस गाने में बहुत सारे फीलिंग, मिक्स्ड फीलिंग है। तो यहाँ पे आपको वो सारे फीलिंग को एक इकट्ठा परफॉर्म करना है गाने के साथ, ठीक है। इसीलिए इसे लिरिकली एक दमदार सॉन्ग बोला जाता है। तो आप जब गाना सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा। सुने एक दो बार, उसके बाद आप डिवाइड कर दें कि मैं पहले मुखड़ा सीखूंगा तो आपको इजी हो जाएगा। मुखड़ा पहले सीखे फिर अंतरे में जाए, क्योंकि अंतरा एक डिफरेंट एस्पेक्ट हो जाता है सीखने के लिए। तो हम लोग एक एक करके सीखते हैं। चलिए दोस्तों, परफॉर्म करते हैं। इश्क की धूनी रोज जलाए, उठता धुआं को कैसे छुपाए। हो अखियां करे जी हजूरी, मांगे हैं तेरी मंजूरी। कजरा सियाही दिन रंग जाई, तेरी कस्तूरी रैन जगाए। मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए। मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए। चाहे भी तो भूल न पाए। मन मस्त मगन मन मस्त मगन, बस तेरा नाम दोहराए। मन मस्त मगन मन मस्त मगन, तेरा नाम दोहराए।
तो दोस्तों, ये मुखड़ा था इस गाने का, ठीक है। इस गाने में आप सुने होंगे बारीकी से तो एक अजब सा एक कनेक्टिविटी है जो आपको होल्ड करना है, क्योंकि अगर कनेक्टिविटी मिस हुआ तो वो फील नहीं रहेगा, ठीक है। तो आपको वो सेंस में ही गाना है ताकि वो जो फील के साथ वो गाने को दर्शाया गया था मूवी में या पिक्चराइज किया गया था वो फील बरकरार रहे। सॉरी। तो यहाँ पे आपको द, द, एक सिंपल सलाह ये रहेगा कि जब भी आप परफॉर्म करें तो लाइंस को यहाँ पे एक एक इमोशन की तरह फ्लो में छोड़ दें। जैसे मन मस्त मगन मन मस्त मगन बस तेरा नाम दोहराए, जैसे आप कुछ कुछ इजीली रिलीज कर रहे हो और आपको एक एक दिल में बहुत अच्छा सुकून मिल रहा है, तो आप वो सेंस ऑफ फीलिंग के साथ गाएं तो आपको ये गाना बहुत ईजी लगेगा। जब मैं प्रैक्टिस कर रहा था कुछ दिन पहले तो इस तरह से मैंने प्रैक्टिस किया था, ठीक है। बाकी अंतरे में जब हम जाते हैं तो अंतरे पर एक नया रिवाइवल, एक कनेक्टिविटी आता है इस गाने का, क्योंकि टुवर्ड्स एंड आपको वो गाने के साथ होल्ड बैक करना है या मुखड़े की तरफ फिर से आपको एक रुझान मिलेगा जहाँ पे आपको कनेक्ट करना होता है। तो इसमें आपको फिर से एक नयापन है गाने में, तो आपको वो और एक बार सीखना होगा। मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक बार। ओढ़ के धानी प्रीत की चादर आया तेरे शहर में रांझा तेरा, दुनिया जमाना झूठा फसाना, जीने मरने का वादा साचा मेरा, हो शीश महल ना मुझको सुहाए, तुझ संग सुखी रोटी भाए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन बस तेरा नाम दोहराए, मन मस्त मगन मन मस्त मगन बस तेरा नाम दोहराए। फिर से आप मुखड़े को परफॉर्म कर सकते हो। मैंने यहाँ पे एंड कर दिया, आप मुखड़े को फिर से परफॉर्म कर सकते हो। दोस्तों, जब हम सीखते हैं गाना तो ये एक आर्ट होता है, ये ये बहुत सारे चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला, उस गाने के साथ क्या फील है, फिर दूसरा, उस गाने के साथ क्या जज्बात है जो आप कैरी करते हो, तीसरा और इम्पोर्टेंट चीज़ है, उस गाने को लेके आपके दिल में क्या तवज्जो है, आप किस तरह से उसे रिप्रेजेंट करना चाहते हो, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपको ध्यान में रखते हुए गाने को परफॉर्म करना है। मेरे हिसाब मेरे हिसाब से कोई गाना ईजी नहीं होता है, कोई गाना डिफिकल्ट नहीं होता है। It's just a mixture of feelings. आप एक फीलिंग को लेके गाते हो जो कि कुछ कुछ चीज़ों को ट्यून में संजोया जाता है या सजाया गया है, आप उसे परफॉर्म करते हो, ठीक है। ऐसे भी आपके आपके पास एक प्यारा सा वॉइस है जो आपको भगवान ने गिफ्ट की तरह दिया, उसे यूज़ करें। जब आप गाने को सुनेंगे तो आपके दिल में कुछ होंगे, कहीं पे आपको वो कनेक्ट करेगा, कई कई सरकमस्टांसेस होते हैं, कई सिचुएशन होते हैं जहाँ पे वो गाना आपको कनेक्ट करेगा। ऐसे कोई नहीं गाना जाएगा जो आपके लाइफ को कनेक्ट ना करे, ठीक है। तो आप उस कनेक्टिविटी को लेके गाने को एक समझ में लाएंगे, फिर आप अंतरा, मुखड़ा प्रैक्टिस करेंगे जैसे मैंने बताया, फिर अंतरा प्रैक्टिस करेंगे। तो अंतरा में यहाँ पर आपको एक रिवाइवल ऑफ फीलिंग लाना है जो आपको कनेक्ट करेगा मुखड़े के साथ, ठीक है। जब हमने परफॉर्म किया गाना आपने देखा होगा। इस तरह से आप अप्रोच करें, मुझे पता है आप सारे लोग कर सकते हो। एक बार नहीं हो रहा तो दूसरी बार ट्राई करें, तीसरी बार ट्राई करें। और लर्निंग में इसलिए रहना है कि गाने को हमें ओन करना है, ठीक है। जब आप गाने को ओन करेंगे तो आपको एक बहुत अच्छा सुकून मिलेगा। चलिए दोस्तों, इसी बात पर मैं ये वीडियो एंड कर रहा हूँ। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी हद तक एक लर्निंग प्रोसेस में रख सकता है। अगर इसमें कुछ गलतियाँ हैं तो आप भी मुझे सुधार सकते हैं, मैं भी आपसे सीखने के लिए तत्पर हूँ। आज के लिए बस इतना ही। मैं फिर किसी नए एपिसोड में आप सारे लोगों से मिलूंगा, बातचीत करूंगा। तब तक के लिए keep watching and happy singing. Bye bye.